दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि एक टूटा फूटा हुआ driver circuit है और दोस्तों आज इसको हम रिपेयर करेंगे और इसमें से दोस्तों कुछ कंपोनेंट भी निक, निकाल दिए गए हैं। यहाँ पर देख सकते हैं जैसे कि यहाँ पर हमारा एक कैपेसिटर लगा था वह भी नहीं है, यहाँ पर एमओबी वह भी नहीं है। अब दोस्तों यह रिपेयर हो पाएगा कि नहीं, तो चलिए दोस्तों इसको हम स्टेप बाय स्टेप रिपेयर करते हैं और देखते हैं दोस्तों कि हमारा रिपेयर होता है कि नहीं। तो सबसे पहले दोस्तों इसमें हमको ब्रिज रेक्टिफायर चेक करना है। देखिए यहाँ से हम शुरुआत करेंगे, अगर यहाँ से हमारा ब्रिज रेक्टिफायर अगर सही रहता है इसके आगे हम दोस्तों रिपेयर करेंगे, नहीं वरना दोस्तों यहीं पर हम वीडियो को एंड कर देंगे। तो देखिए दोस्तों सबसे पहले हम ब्रिज रेक्टिफायर को चेक करते हैं और उसको चेक करने के लिए मल्टीमीटर को बजर के रेंज में रखना पड़ेगा, यानी कंटिन्यूटी जो दोस्तों हमारा होता है। तो यहाँ पर देखिए बजर के रेंज में सेट कर लिए। अब देखिए आपको कैसे चेक करना वो आपको बता देते हैं। तो इसमें दोस्तों दो लेग दिया रहता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसमें जो हमारा एक डीसी वाला होता है और एक एसी वाला है। तो इसमें टोटल दोस्तों चार लेग हो गया। तो दो लेग हमारा डीसी का इधर हो गया। यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर हमारा प्लस माइनस दिया रहता है दोस्तों, यहाँ पर एक प्लस रहता है एक माइनस रहता है। इसमें आपको नहीं दिख रहा होगा लेकिन इसमें आप देखेंगे गौर से तो इसमें एक प्लस और एक माइनस दिया रहता है। तो जिधर भी दोस्तों अगर प्लस माइनस दिया है उधर हमारा डीसी सेक्शन होता है। अगर यह भी आपको नहीं पता है, अगर मिट गया है तो आप यह सर्कल देख सकते हैं दोस्तों जो यहाँ पर कटिंग हुआ है, इसके माध्यम से भी आप चेक कर सकते हैं। और दोस्तों इसके माध्यम से आप पता लगा सकते हैं कि हमारा कौन सा डीसी भाग है। जिधर दोस्तों आपको कटा रहेगा भाग वो हमारा डीसी भाग रहेगा और इधर देखिए कुछ भी नहीं कटा है, हमारा एसी वाला भाग है। तो देखिए दोस्तों एसी वाले पॉइंट पर हमको कोई भी वैल्यू शो नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम एसी वाले पॉइंट पर चेक करते हैं। तो देखिए हमारा कोई भी रीडिंग नहीं आ रहा है। प्रोब को उल्टा करके देख लेते हैं दोस्तों, इसके बाद भी अगर रीडिंग आता है तो हमारा ब्रिज रेक्टिफायर ख़राब है। तो देखिए एसी वाले पॉइंट में हमारा कोई भी रीडिंग नहीं शो रहा है। डीसी पॉइंट में दोस्तों एक तरफ आता है रीडिंग, एक तरफ नहीं आता है, यानी कि दोस्तों इस प्रकार से चेक करेंगे तो नहीं आ रहा है। अब इसको प्रोब कर उल्टा करते हैं, अगर हमारा कुछ रीडिंग आ रहा है तो हमारा ब्रिज रेक्टिफायर बढ़िया है दोस्तों। तो यहाँ पर देखिए इतना हमारा रीडिंग आ रहा है एक हज़ार बहत्तर, तो इसका मतलब हमारा ब्रिज रेक्टिफायर सही है। अब दोस्तों इसमें क्या करेंगे, एक हम कैपेसिटर लगाएंगे और दोस्तों कैपेसिटर हम दोस्तों कौन सा लगाएंगे वो भी आपको दोस्तों बताते हैं। देखिए दोस्तों इस प्रकार से मेरे पास एक जला हुआ driver circuit है और यह देख सकते हैं पूरी तरह से दोस्तों जल गया है और इसमें का जो ब्रिज रेक्टिफायर है यह भी जल गया है। तो इसमें क्या करेंगे दोस्तों कि इस कैपेसिटर जो हमारा है दो, दोस्तों देख सकते हैं अच्छा भाई हमारा कैपेसिटर है, यानी बढ़िया तरीके से यह वर्क करेगा। और इसका वैल्यू दोस्तों हंड्रेड वोल्ट है, यहाँ पर देख सकते हैं सौ वोल्ट और बयासी म्यू का है। तो इसको निकाल करके दोस्तों इसमें लगाते हैं और इसमें प्लस माइनस आपको ध्यान देना है। देखिए कैपेसिटर में दो लेग दिया रहता है, यहाँ पर देखिए एक हमारा माइनस का सिंबल बनाते हैं, माइनस है और इधर का प्लस है। अब इसमें दोस्तों कैसे लगाएंगे प्लस माइनस, तो यहाँ पर देखिए एक हमारा जो सर्कल बना है यहाँ पर देखिए, यह जो दोस्तों ब्लैक भाग आपको दिख रहा है, इधर हमको माइनस रखना है और इधर साइड दोस्तों हमको प्लस रखना है। यहाँ पर देख सकते हैं इधर हमारा माइनस रहेगा और इस साइड हमारा प्लस रहेगा। तो इसको दोस्तों सबसे पहले मैं इस सर्किट से निकाल करके इसमें लगा लेता हूँ। देखिए दोस्तों कैपेसिटर को मैंने अच्छी तरह से यहाँ पर लगा लिया हूँ, यानी कि जो इसका माइनस पॉइंट था यहाँ पर देख सकते हैं माइनस पर, और जिसका प्लस पॉइंट था प्लस पर लगा लिया हूँ। अब दोस्तों इसको हम एसी वोल्ट देकर देखते हैं कि दोस्तों ये हमारा काम करता है कि नहीं। तो देखिए एसी वोल्ट यहाँ पर हमारा दो पॉइंट बना है, इस पर दोस्तों हम अपना सीरीज वाला वायर को सोल्डरिंग आयरन से सोल्ड करके देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर फेस और न्यूट्रल दिया है, तो फेस न्यूट्रल को यहाँ पर दोस्तों मैं इसको सोल्डरिंग आयरन से सोल्ड कर लेता हूँ। देखिए एक वायर को यहाँ पर कर देना है और जो दोस्तों दूसरा वायर है इसके बगल में यहाँ पर कर देना है। तो दोस्तों मैं दोनों वायर को यहाँ पर देख सकते हैं तो सोल्डरिंग कर दे रहा हूँ। अब इसके बाद दोस्तों देखते हैं इसमें हमारा क्या फॉल्ट आता है। तो इसको मैं अपने सीरीज बोर्ड में दोस्तों लगा लेता हूँ। देखिए दोस्तों सीरीज बोर्ड में लगा लिया हूँ। अब इसके बाद हम वोल्टेज चेक करेंगे कि हमारा वोल्टेज आ रहा है कि नहीं। तो देखिए मल्टीमीटर को हम डीसी वाले पॉइंट पर सेट करते हैं, यानी हज़ार के रेंज में। यहाँ पर देख सकते हैं एक हज़ार के रेंज में दोस्तों सेट करने के बाद सबसे पहले दोस्तों इसकी आउटपुट वोल्टेज चेक करना है कि हमारा आउटपुट वोल्टेज आ रहा है कि नहीं। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मेन कैपेसिटर पर चेक करना है कि यहाँ पर कितना हमारा वोल्टेज आ रहा है। यहाँ पर देखिए हमारा बावन तिरपन यानी वोल्टेज घट बढ़ रहा है और दोस्तों बहुत ही कम वोल्टेज आ रहा है। इतना में हमारा शायद एम सी पी सी भी जलेगा या नहीं, जल भी सकता है। तो देखते हैं दोस्तों, और ब्रिज रेक्टिफायर पर चेक कर लेते हैं कितना आ रहा है हमारा वोल्टेज। यहाँ पर देखिए हमारा ब्रिज रेक्टिफायर तो सही है। इसके बाद हमारा यहाँ मेन आईसी पर आया है। मेन आईसी जो आउटपुट करेगी दोस्तों यहाँ पर आएगी, तो मेन आईसी से ही दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा कम वोल्टेज आ रहा है। यहाँ जो हमारा मेन आईसी है, हो सकता है दोस्तों कि जो हमारा ये कैपेसिटर है यहाँ पर यह भी लो हो सकता है। तो इस पर भी दोस्तों यहाँ पर वोल्टेज देख सकते हैं चौवन पचपन। सबसे पहले दोस्तों इसमें हम एम सी पी सी बी लगा कर देख लेते हैं कि वाकई में दोस्तों यह हमारा काम करता है कि नहीं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको शॉर्ट कर लेना है और एक नाइन वाट के एम सी पी सी बी को लगाते हैं। देखिए यहाँ पर हमारा 9 वाट का एम सी पी सी बी है और इसके प्लस और माइनस पे हम सोल्ड कर देंगे। देखिए इस प्रकार से माइनस को माइनस और प्लस को प्लस पे सोल्ड कर देना। देखिए सोल्डिंग कर दिए। इसके बाद देख लेते हैं कि हमारा एम सी पी सी बी जलता है कि नहीं। सेकंड के लिए आ रहा है और चला जा रहा है। देखिए देखिए ब्लिंकिंग कर रहा है। अब दोस्तों जो हमारा ब्लिंक कर रहा है इस प्रकार, यानी आप देख सकते हैं इस प्रकार से हमारा ब्लिंक कर रहा है, तो इसमें क्या फॉल्ट आया होगा। देखिए जब दोस्तों एम सी पी सी बी जैसे ही दोस्तों जल रहा है वैसे ही हमारा वोल्टेज कम हो जा रहा है। सबसे पहले वोल्टेज देख लेते हैं कि हमारा जब एम सी पी सी बी जलने के बाद वोल्टेज कितना आ रहा है। यहाँ आप देखिए जैसे ही दोस्तों जल रहा है एम सी पी सी बी वैसे ही हमारा वोल्टेज डाउन हो जा रहा है। देखिए इस प्रकार से। अब इसमें क्या फॉल्ट आएगा वो देखते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको एक कैपेसिटर चेक करना है, यानी जो छोटे वाले कैपेसिटर है यह, इसको चेंज करके देखना है। अब देखिए इसका वैल्यू देखिए कितना है। यह दोस्तों पचास वोल्ट का लगा है, यहाँ पर देख सकते हैं पचास वोल्ट और चार दशमलव सात म्यू का लगा है। अब इसमें से दोस्तों यही फॉल्ट हो सकता है। तो एक दोस्तों हम कैपेसिटर रखे हैं, यानी LED bulb के driver से ही निकाला हूँ। यहाँ पर पचास वोल्ट का है, यहाँ पर देख सकते हैं, और सेम वैल्यू का है दोस्तों चार दशमलव सात म्यू का है। अब इसमें प्लस और माइनस देखकर ही लगाना है। देखिए माइनस किधर है, देखिए माइनस इधर है, तो हमको माइनस इधर ही रख के इस प्रकार से आपको चेक करना है। अगर जल गया तो ठीक है। तो यहाँ आप देखिए नहीं जल रहा है, इससे भी हमारा देखिए नहीं दोस्तों जल रहा है। देखिए लगा रहा हूँ लेकिन जल नहीं रहा है। तो दोस्तों इसका जो फॉल्ट है हमको लग रहा है इसके जो मेन आईसी है उसी का फॉल्ट है, वो दोस्तों आउटपुट नहीं कर पा रही है। जो हमको एम सी पी सी बी को जलाने के लिए वोल्टेज चाहिए वह प्रॉपर नहीं दे पा रही इसको। तो दोस्तों इसको देखेंगे कि हमारा आखिर ऐसा क्यों कर रहा है। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर इंडक्टर कॉइल भी देख लेते हैं। यहाँ से देखिए आपको ट्रैक करना है, माइनस पॉइंट यहाँ पर लगा देना है, और जो हमारा प्लस पॉइंट है यहाँ पर देखिए ब्रिज रेक्टिफायर हमारा सही है। देखिए देखिए यहाँ पर दोस्तों हम जैसे ही टच कर रहे हैं यहाँ पर हमारा जलने लगा। अब दोस्तों इसमें फॉल्ट क्या है मुझे भी नहीं पता है। देखिए मुझे लग रहा है दोस्तों कि यहाँ पर कुछ ड्राई सोल्ड हो गया है। देखिए जैसे ही दोस्तों इसको इस पॉइंट को हम टच कर रहे हैं तो हमारा देखिए वोल्टेज देखिए अब मीटर पर आप देखिए कितना आ रहा है। देखिए हमारा सत्तर करीब में आ रहा है। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर एक बार सोल्डिंग करके देख लेते हैं, शायद दोस्तों यहीं से हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। तो यहाँ पर मैं इसको थोड़ा यहाँ पर सोल्डिंग आयरन से सोल्डिंग जमा देता हूँ। देखिए इस प्रकार से मैं सोल्डिंग आयरन से जमा दिया। अब इसके बाद लगा कर देखते हैं।
देखिए फिर भी नहीं हो रहा है। कहाँ से है दोस्तों मेरा फॉल्ट जो है वो क्लियर नहीं हो पा रहा है। फॉल्ट क्या है, हो सकता है दोस्तों इसके माइनस पॉइंट में हो सकता है। तो एक बार माइनस पॉइंट को भी मैं सोल्डरिंग कर देता हूँ। देखिए माइनस पॉइंट को भी सोल्डरिंग कर दिया। अब इसके बाद लगा कर देखते हैं। देखिए फिर भी हमारा वैसे ही कर रहा है। और देखते हैं इसके बाद दोस्तों अब जो मेरा फॉल्ट है वह मेन आईसी का फॉल्ट है, यानी इसका जो प्रॉब्लम है मेन आईसी से। यहाँ पर देख सकते हैं यह हमारा आईसी है, तो इसके वजह से हमारा यहाँ पर वोल्टेज नहीं जा पा रहा है। तो अब दोस्तों क्या करेंगे, इसके बदले तो अब आईसी तो दूसरा नहीं लगा पाएंगे। अब इसको दोस्तों आपको बाईपास करना पड़ेगा, यानी बाईपास कैसे करते हैं वो दोस्तों आपको बताते हैं। देखिए बाईपास करने का सबसे सरल तरीका, आपको प्लस पॉइंट जो ब्रिज रेक्टिफायर का प्लस पॉइंट है, यहाँ पर देखिए इधर हमारा प्लस पॉइंट है, तो प्लस पॉइंट का यहाँ से इस प्रकार से बीच से इसका प्रिंट काट देना होगा। और यहाँ से जो हमारा प्लस पॉइंट निकलता है, यहाँ से जो भी आईसी में जा रही है पॉइंट उसको भी कट कर देना है। तो मैं इसको दोस्तों कट करके आपको दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों मैंने इस पॉइंट को काट लिया हूँ, यानी यहाँ से देखिए हमारा जो रेक्टिफायर था प्लस पॉइंट का, तो यहाँ से मैं कट कर लिया हूँ। और यहाँ से माइनस का था दोस्तों, तो यहाँ पर डायोड लगा था यहाँ पर, तो मैं डायोड को भी दोस्तों निकाल दिया हूँ। और जो इसके पॉइंट यानी प्लस पॉइंट यहाँ से भी दोस्तों हमारी मिलती है यहाँ से, तो यहाँ से एक रजिस्टेंस भी निकाल दिया हूँ, यानी प्लस पॉइंट यहाँ भी है उसको कट कर देना है। और कट करने के बाद दोस्तों आपको छोटा सा वायर लेना है। देखिए इस प्रकार से आपको वायर ले लेना है और वायर को दोस्तों एक ब्रिज रेक्टिफायर के प्लस पर से, यानी यहाँ से इस वायर को लेंगे, यहाँ पर देखिए इस प्रकार से लेंगे। और जो हमारा प्लस पॉइंट है यहाँ पर देखिए, यहाँ पर प्लस पॉइंट है और डायरेक्ट हम यहाँ पर इसको सोल्डरिंग कर देंगे। देखिए इस प्रकार से आपको सोल्डरिंग कर देना है। देखिए ये हमारा हो गया। अब आपको दोस्तों एक काम और करना है, एक पीएफ कैपेसिटर लेना है इस प्रकार से दोस्तों, और इसका वैल्यू दोस्तों एक सौ पचपन जे चार सौ पचास वोल्ट का है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका वैल्यू आप एक सौ पाँच जे और चार सौ वोल्ट का कैपेसिटर ले सकते हैं। यानी जहाँ पर भी हमारा एक फेस न्यूट्रल आ रहा है किसी एक पॉइंट पर, देखिए जैसे मान लीजिए चाहे इस वाले पर चाहे इस वाले पर, इसका कोई सा भी एक लेग दोस्तों, यह नहीं है कि आप ये वाला लगाएं या ये वाला, कोई सा भी लेग लगा लीजिए, इसमें कोई भी प्लस माइनस नहीं रहता है। देखिए एक पॉइंट यहाँ पर हो गया और एक पॉइंट यहाँ पर जो हमारा न्यूट्रल फेस, यानी कोई सा भी हो, हमारा न्यूट्रल आ रहा हो या फेस आ रहा है, तो इसको यहाँ पर सोल्डरिंग कर देंगे। देखिए इस प्रकार से कैपेसिटर लगाना जरूरी है, नहीं तो आपका यह वर्क नहीं करेगा। अब देखिए हमारा driver circuit बढ़िया से कंप्लीट हो गया है। अब इसको एक बार टेस्ट करके देखते हैं दोस्तों कि वाकई में दोस्तों हमारा जल रहा है कि नहीं। यहाँ पर देखिए हमारा एम सी पी भी बढ़िया तरीके से ग्लो कर रहा है। तो आप दोस्तों बाईपास करके चला सकते हैं। देखिए आपके सामने दोस्तों मैंने काफ़ी प्रयास किया बनाने का, लेकिन इसका मेन आईसी ख़राब था, जिसके कारण मुझे बाईपास करना पड़ा। और देखिए बढ़िया से हमारा यह एम सी पी भी वर्क कर रहा है, यहाँ पर देख सकते हैं जो हमारा एम सी पी भी है वो बढ़िया तरीके से जल रहा है। तो इस प्रकार से दोस्तों आप इसको बाईपास करके भी चला सकते हैं। हाँ, इसमें प्लस पॉइंट को ही ध्यान देना है। देखिए माइनस को आपको रहने देना है, यानी माइनस हमारा सीधे यहाँ पर जा रहा है और जो इसका प्लस पॉइंट जहाँ भी दोस्तों जा रहा है मेन आईसी, यानी जो भी पॉइंट में जा रहा है उसको कट कर देना है। देखिए जैसे यहाँ पर कट कर दिया कर दिया हूँ और यहाँ से भी कर दिया हूँ। तो इस प्रकार से दोस्तों हमारा यह driver circuit बनकर कंप्लीट हो गया। तो आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, और सो वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दे और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम। आपका दिन शुभ हो, आप अच्छे रहें, खुश रहें।